आज हम कॉन्फ़िगरेशन करने वाले हैं mimosa नेटवर्क रेडियो का। ये हमारे पास दो रेडियो है और इसमें इसका जो डिवाइस है वो लगा हुआ है और हम इसे कनेक्ट करेंगे इसे पीओई अडेप्टर के साथ में। ये है हमारे पास पीओई अडेप्टर और इसमें हमने डेटा केबल लगा रखी है। इस डेटा केबल को हमें कनेक्ट करना है रेडियो में, तो पीओई वाली जो केबल है उसे हमें रेडियो के साथ में कनेक्ट कर देना है इस तरह से, ठीक है। ये कनेक्ट करने के बाद आपको जो लैन का ऑप्शन दिखाई देगा उसे आपको पीसी से कनेक्ट कर लेना है। इसी तरह से सेम आपको दूसरी रेडियो को भी अडेप्टर के साथ अटैच कर लेना है। करने के बाद आपको पासवर्ड डालना है और लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर आपको मैनेजमेंट में जाना है। यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं अपने रेडियो का आईपी एड्रेस। इसके बाद आपको चैनल एंड पा-, पावर पर जाना है। चैनल और पावर पर जाने के बाद इसके बाद में कुछ ऑप्शन खुल जाएंगे। स्पेक्ट्रम एनालाइज़र होगा यहाँ पर, ठीक है। इस तरफ आपको फ्रिक्वेंसी दिखाई देगी, इसमें से जो फ्रिक्वेंसी आप सेलेक्ट करेंगे उसे यहाँ से आपको करना है सिलेक्ट। मैंने यहाँ फाइव नाइन डबल जीरो फ्रिक्वेंसी को सिलेक्ट किया है। ये जो फ्रिक्वेंसी हमने यहाँ डाली है इसे आपको नोट कर लेना है क्योंकि यही फ्रिक्वेंसी आपको सेकंड रेडियो में भी डालनी है। इसके बाद आपको लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद लिंक मोड में आपको point to point या फिर point to multipoint आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ point to point select कर रहा हूँ और इस वायरलेस मोड इसमें एक्सेस पॉइंट रखना है। यहाँ पर जो ट्रैफिक स्प्लिट है वो फिफ्टी फिफ्टी या फिर ऑटो भी आप रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको राइट हैंड की तरफ आना है। यहाँ पर रेडियो का नेम वगैरह आप डालना चाहते हैं तो डाल दीजिएगा। एस एस आई डी यहाँ पर डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पर एस एस आई डी बना देता हूँ A B C D at the rate one two three, ठीक है। और यहाँ पर भी इंक्रिप्शन की आप डाल दीजिएगा। मैं यहाँ डाल देता हूँ admin at the rate one two three. इस तरह से आप, आप जो भी डालना चाहें वहाँ यहाँ पर आप जो भी डालना चाहें वो आप यहाँ डाल सकते हैं, ठीक है। ये डालने के बाद आपको और ये चीज़ें आपको याद रखनी है, एस एस आई डी और इंक्रिप्शन की याद रखना है। इसके बाद यहाँ आकर कंजर्वेटिव पर, कंजर्वेटिव पर आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद सेव चेंज पर क्लिक कर देना है। सेव चेंज पे क्लिक करने के बाद अब आपको जाना है सेकंड रेडियो पर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी हमारे पास, अ, वीडियो है वो आप देख सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं अब सेकंड रेडियो को। तो सेकंड रेडियो पर हम प्लस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें सेकंड रेडियो का आईपी एड्रेस डालना है।
पहले में हमने ten dot zero dot one eight five dot eight one डाला था, यहाँ पर हमने एट्टी टू डाल दिया है। ये डालने के बाद आपकी जो रेडियो है वो एक्सेस हो जाएगी आपके सामने। यहाँ आने के बाद आपको फिर से लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद सेकंड रेडियो में आपको यहाँ एस एस आई डी जो है वो डालनी है, जो हमने वहाँ पे पहले डाली थी A B C D at the rate one two three, और यहाँ पर इंक्रिप्शन की में admin at the rate one two three हमने यहाँ बनाया था, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इस तरह से आप जो भी बनाए वो यहाँ डाल दीजिएगा। अगर इसके बाद भी आपको सेकंड रेडियो शो नहीं होती तो आपको करना क्या है, इसे पहले सेव कर लेना है। उसके बाद आपको सेव करने के बाद आप देखेंगे अभी भी नॉट कनेक्टेड आपको लिखा दिखाई देगा। तो इसमें आपको scan for S S I D का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है, स्कैन करना है। यहाँ आपकी एस एस आई डी जो दूसरी रेडियो की थी वो शो हो जाएगी। A B C D at the rate one two three हमने डाला था, इसे हमें सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद कुछ टाइम लेगा, इसमें कुछ टाइम लगेगा। उसके बाद ये जो रेडियो है ये कनेक्ट हो जाएगी आपकी सेकंड रेडियो के साथ में। उसके बाद आप अपनी रेडियो को अलग-अलग रख के चेक कर लीजिएगा। अब ये कनेक्टेड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ लिंक मोड आप point to point रखना, क्योंकि आपने उसमें भी point to point रखा था, और इसमें वायरलेस मोड स्टेशन रखना है, ठीक है। और ये जो है वो कनेक्टेड शो होने लगा है, इसका मतलब आपकी रेडियो कनेक्ट हो गई है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।